देखिए, गवर्नमेंट की इस योजना में आपको तीन हज़ार रुपये तक की पेंशन मिल सकती है, वो भी हर महीने। ठीक है, इस योजना का नाम है shram yogi maandhan yojana और इसके रजिस्ट्रेशन हो गए चालू। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन करने से पहले आप थोड़ा समझ लीजिए कि ये योजना किसके लिए है और इसकी एलिजिबिलिटी क्या है और किस तरीके से आपको तीन हज़ार रुपये पेंशन मिल सकती है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर नीचे आते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि इसमें जो मंथली इनकम है वो पंद्रह हज़ार रुपये से कम होनी चाहिए। दूसरी चीज़ कि आपकी उम्र अठारह साल से लेकर चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। अगर अठारह साल से कम है तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, अगर चालीस साल से ज़्यादा है तो भी आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। ठीक है, अठारह से चालीस के बीच में ही होनी चाहिए, मंथली इनकम पंद्रह हज़ार से कम होनी चाहिए। ठीक है, इसके अलावा इस योजना में अभी तक छियालीस लाख लोगों ने आवेदन कर दिया है, मतलब कि रजिस्ट्रेशन कर दिया है। तो आप फटाफट कर लीजिए अगर आप एलिजिबल हो तो। एक चीज़ और है कि इस योजना में सिर्फ और सिर्फ अनऑर्गेनाइज वर्कर ही अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब ये कौन होते हैं, तो इसके लिए मैंने लिस्ट बनाई हुई नीचे, आप नीचे आओगे तो यहाँ पर पूरी लिस्ट मिल जाएगी आपको। देखिए ये लिस्ट है, घरेलू कामकाज में लगे मजदूर, रेहड़ी लगाने वाले, मिड डे मील वर्कर, कुली, ईंट भट्टे पे काम करने वाले लोग, कूड़ा बीनने वाले, मोची, धोबी, रिक्शा चलाने वाले। इसी तरीके से आप नीचे आओगे तो आपको और लिस्ट मिल जाएगी। ये देखिए, भूमिहीन मजदूर, कृषि मजदूर हो गए, निर्माण में लगे मजदूर हो गए, कढ़ाई बुनाई में लगे लोग हो गए, और लेदर का काम जो करते हैं उसमें जो मजदूर होते हैं वो हो गए। ठीक है, अगर आप इन्हीं कामों में से किसी काम में आते हो या फिर अपना कोई छोटा मोटा काम करते हो, अपना ही कोई छोटा काम करते हो, ठीक है, और जहाँ पर आपकी जो आमदनी है वो पंद्रह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये से कम है, तो उस केस में आप इस योजना के तहत रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और तीन हज़ार रुपये की पेंशन ले सकते हो। ठीक है, चलिए और कुछ जान लेते हैं इसके बारे में। यहाँ पर नीचे आते हैं और यहाँ पर देखिए आपको एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि अगर आपका पीएफ और ईएसआई कटता है तो आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। अगर पीएफ ईएसआई नहीं कटता तब भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। ठीक है, तो देख लेना, अगर आपको पीएफ ईएसआई कटता है तो रजिस्ट्रेशन मत करना, बेकार हो जाएगा, कुछ फ़ायदा नहीं है उसका। इसके अलावा देखिए मेन पॉइंट है आपका यहाँ पर कि पेंशन कब मिलेगी, पेंशन कब मिलेगी। ठीक है, देखिए जब आपकी उम्र साठ साल हो जाएगी उसके बाद ही मिलेगी पेंशन तो, ठीक है, उसके बाद ही आपको पेंशन मिलेगी। और यहाँ पर आपको दो सुविधा मिलेंगी पेंशन में। एक है फैमिली पेंशन, मतलब कि अगर इन केस आपकी पेंशन चालू हो गई, आपकी उम्र साठ साल हो चुकी है, पेंशन आपको मिलना चालू हो गई, ठीक है, और आपकी डेथ हो गई, तो उसके बाद क्या होगा, आपकी पेंशन का जितना अमाउंट था उसका फिफ्टी परसेंट अमाउंट आपकी स्पाउस को मिल जाएगा। जैसे कि अगर पति है तो पत्नी को मिल जाएगा और पत्नी है तो पति को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी किसी को नहीं मिलेगा, मतलब किसी को आप ऐसा नहीं कि हस्बैंड को उसको फादर को मिल जाए या फिर मदर को मिल जाए या भाई को मिल जाए, ऐसा कुछ नहीं होगा। सिर्फ पति का पत्नी को और पत्नी को पति को मिलेगा बस, ठीक है, डेथ के बाद। इसके अलावा अगर इन केस, यहाँ पर देखिए, इन केस अगर आपकी डेथ साठ साल से पहले हो जाती है, मतलब कि आप पै, पैसे भर रहे थे और साठ साल आपकी उम्र नहीं हुई, उससे पहले ही आपकी डेथ हो गई, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में दो तरीके हैं। एक तो या तो जो स्पाउस है, यानी कि जो पति है या पत्नी है जो भी है, वो चाहे तो पूरा पैसा ले सकता है, पूरा पैसा ले सकता है, जितना पैसा आपने भरा था उसका पूरा पैसा मिल जाएगा, प्लस में जो ब्याज लगेगा वो भी मिल जाएगा, ठीक है। या फिर एक काम और हो सकता है कि जो स्पाउस है वो ये बोले कि अभी जितने साल बचे हैं, जैसे कि मान लीजिए आपकी डेथ हो गई अट्ठावन साल में, ठीक है, और साठ साल तक आपको उसमें पैसे भरने थे, तो दो साल जो बचे हैं स्पाउस ये कर सकता है कि दो साल तक वो पैसे भरे और उसके बाद साठ साल की उम्र होने के बाद वो पैसा पेंशन के रूप में ले ले, ठीक है। दोनों ही तरीके वो अपना सकता है, उसकी मर्जी है वो, ठीक है। अब बढ़ते हैं यहाँ पर नीचे, तो यहाँ पर देखिए मंथली कंट्रीब्यूशन, इसमें आपको पैसा देना पड़ेगा पहले, उसके बाद ही आपको पेंशन मिलेगी, ठीक है। पैसा बहुत कम देना है, आप घबराओ मत। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यह है कि इस पेंशन पाने के लिए आपको चालीस साल की उम्र तक इस योजना में हर महीने पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। कितना पैसा देना है तो उसकी लिस्ट आपको पूरी यहाँ पर मिल जाएगी, पूरी लिस्ट है यहाँ पर। यहाँ पर देखिए, जैसे कि आपकी एज मान लीजिए अठारह साल है अभी, ठीक है, और साठ साल तक आपको पैसा देना है, तो आपको हर महीने देना होगा पचपन रुपये, हर महीने पचपन रुपये आपको देने पड़ेंगे साठ साल की उम्र तक, ठीक है। पचपन रुपये आप दोगे, पचपन रुपये सरकार देगी आपकी तरफ से। देखिए पचपन रुपये आप दोगे, मेंबर देगा, और पचपन रुपये सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, ठीक है। टोटल मिला के आपके जो इस स्कीम में एक सौ दस रुपये जाएंगे, ठीक है, आप दोगे सिर्फ पचपन रुपये। इसी तरीके से मान लो आपकी उम्र अभी इक्कीस साल है, तो इक्कीस साल वाले जितने भी लोग हैं अगर वो इस स्कीम को जोड़ना चाहेंगे तो उनको साठ साल तक पैसा देना है, उनको देना पड़ेगा चौंसठ रुपये, ठीक है। चौंसठ रुपये वो देंगे, चौंसठ रुपये सरकार देगी, टोटल मिला के एक सौ अट्ठाईस रुपये हो जाएंगे उनके स्कीम में जमा, ठीक है। इसी तरीके से आपको पूरी लिस्ट यहाँ पर मिल जाएगी, आप देख लेना कि आपकी उम्र कितनी है और आपको कितना पैसा देना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर एक और ले लेता हूँ एग्जाम्पल में, अगर आपकी एज चौंतीस साल है मान लीजिए, ठीक है, तो आपको एक सौ चालीस रुपये महीना देना पड़ेगा और एक सौ चालीस रुपये महीना सरकार देगी आपकी तरफ से। टोटल मिला के दो सौ अस्सी रुपये आप जमा हो जाएंगे आपकी स्कीम में, ठीक है। बहुत कम पैसा है और फ्यूचर में आपको बहुत फ़ायदा होगा। तीन हज़ार रुपये की पेंशन बहुत ज़्यादा होती है, आपको जब मिलेगी जब पता चलेगा उसका। तो अब बात करते हैं कंट्रीब्यूशन का। तो देखिए इस योजना के अंतर्गत आपको हर महीने तीन हज़ार रुपये पेंशन पाने के लिए साठ साल की उम्र तक पैसे देने पड़ेंगे। पैसे कैसे देने हैं तो उसकी लिस्ट मैंने बता दिया आपको, ऊपर Table दिया हुआ है, यहाँ पर पढ़ लेना, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये भी लिखा हुआ मैंने कि फिफ्टी परसेंट है यहाँ पर, मतलब जितना पैसा आप दोगे उतना पैसा ही सरकार आपके अकाउंट में डालेगी, ठीक है।
अब बढ़ते हैं नीचे यहाँ पर ऑटो डेबिट में। देखिए ऑटो डेबिट आपको पता होगा कि ऑटोमेटिक आपका पैसा कट जाएगा। अगर आप चाहो तो ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से हर महीने अमाउंट कट जाएगा और आपके पीएम किसान जो ये है, सॉरी shram yogi maandhan yojana है, इस अकाउंट में जमा हो जाएगा अपने आप ही, ठीक है, जो कि सही रहेगा। क्योंकि नहीं तो क्या होगा, बार बार आपको चक्कर लगाना पड़ेंगे बैंक में, उससे दिक्कत खड़ी हो जाएगी, ठीक है। हो सकता है आपकी किस्त भी छूट जाए, तो इससे बढ़िया है आप ऑटो डेबिट करवाएँ और जितना भी पैसा आपका जाना है वो ऑटोमेटिक कट जाएगा, बस आपको अपने अकाउंट में बैलेंस रखना है, ठीक है। तो ये अच्छा रहेगा और इससे ऐसा करोगे तो आपकी जो ये योजना है वो चलती रहेगी, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं रजिस्ट्रेशन की। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली आना है इसकी ऑफिशियल Website पर। यह ऑफिशियल Website पर जो कि है मानधन डॉट इन, आपको दिख रहा होगा मानधन डॉट इन है। यहाँ पर आने के बाद आपको click here to apply online यहाँ पर क्लिक करना है। चलिए क्लिक कर लेते हैं, सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आपके सामने दो ऑप्शंस आ रहे हैं। पहला ऑप्शन ये है कि आप सेल्फ एनरोलमेंट कर सकते हो, यानी कि आप अपने आधार कार्ड में अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो उसके थ्रू ओटीपी के ज़रिए आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप क्या कर सकते हो, आप किसी सीएससी वाले के पास जाकर वहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, ठीक है। अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आधार कार्ड से तो ये हो सकता है, अगर नहीं है तो ये हो सकता है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि आप किस तरीके से सेल्फ एनरोलमेंट करोगे, ठीक है। अगर आपको सीएससी के थ्रू जानना है तो आप प्लीज़ कमेंट कर देना, मैं उसकी अलग वीडियो बना दूंगा, ठीक है। फिलहाल मैं आपको सेल्फ के द्वारा बता रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्लिक कर लूँगा। इसके बाद हमें यहाँ डालना है मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर आप कोई भी डाल सकते हो, चाहे आधार कार्ड से लिंक हो या ना हो, कोई मैटर नहीं करता। इसके बाद हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। देखिए ओटीपी आ गया है, ओटीपी को डाल देना है। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है और अभी देखिए इनवैलिड बता रहा है, कोई बात नहीं, दोबारा डालते हैं ओटीपी और यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ जो लॉगिन था वो हो चुका है, आपका भी इसी तरीके से हो जाएगा। अब क्या करना है आपको, अब यहाँ पर आपको आना है, एक सेकंड, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है एनरोलमेंट, आपको दिख रहा होगा, एक सेकंड दिखाता हूँ, एक सेकंड, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है एनरोलमेंट, इस पर आप आना है आपको, ठीक है। चलिए क्लिक कर लेते हैं इस पर और इसके बाद आपको क्लिक करना है इस पर, सबसे पहले वाले पर, प्रधानमंत्री shram yogi maandhan yojana, इस पर क्लिक करना है सबसे पहले वाले पे, ठीक है। चलिए क्लिक कर लेते हैं।
इसके बाद देखिए आपके सामने ये फॉर्म आ जाएगा और हमें इस फॉर्म को भरना पड़ेगा। सिंपल सा फॉर्म है, सिंपल सा है। आपको यहाँ डालना है अपना आधार नंबर, यहाँ पर अपना नाम, यहाँ पर मोबाइल नंबर, यहाँ पर ईमेल आईडी। यहाँ पर मोबाइल नंबर जो डालोगे ना वो आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर जेंडर, यहाँ पर स्टेट, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर पिन कोड। यहाँ पर देखिए पूछा जा रहा है कि क्या आप एन ई आर मतलब कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से संबंध रखते हो, तो इसका मतलब देखिए बता देता हूँ आपको क्या होता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम एंड त्रिपुरा, अगर आप इनमें से किसी स्टेट में आते हो तो आप वहाँ पर यस करना, ठीक है। अगर आप इन में से किसी भी स्टेट के अंदर आते हो तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है यस, ठीक है। अगर आप किसी अदर स्टेट से हो तो आप नो कर देना बस सिंपली, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हम और नीचे आते हैं। यहाँ पर देखिए आपको डालनी है अपनी सब कैटेगरी, यानी कि आप एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, जनरल हो। इसके बाद ऑक्यूपेशन में डालना है कि आप क्या काम करते हो, ठीक है। जो भी काम करते हो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आपकी, देखिए, क्या आपका एनपीएस या फिर ईएसआई या फिर ईपीएफ कटता है। अगर कटता है तो येस कर देना, अगर नहीं कटता तो नो कर देना, ठीक है। अगर आपका कटता होगा, मतलब कि ईएसआई, ईपीएफ या फिर एनपीएस कटता होगा, तो उस केस में आप इस योजना के तहत एलिजिबल नहीं हो, एलिजिबल नहीं हो मतलब कि आपको तीन हज़ार रुपये की पेंशन नहीं मिलेगी, आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा। क्योंकि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि ये योजना सिर्फ उन्हीं के लिए है जिनका ना तो ईएसआई कटता है, ना ईपीएफ कटता है, ना ही एनपीएस कटता है, कुछ भी नहीं कटता, ठीक है, सिर्फ उन्हीं के लिए है। तो अगर येस है आपका तो आप यहीं छोड़ देना फॉर्म को, आप भरना मत, ठीक है, सिंपली। इसके बाद यहाँ पर इनकम टैक्स पर नो करना है आपको, क्योंकि अगर आप इनकम टैक्स देते हो तो इसका मतलब यह है कि आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा है, तो उस केस में भी आप इस फॉर्म को मत भरना। और अगर पंद्रह हज़ार से कम है तो इनकम टैक्स नहीं कटता आपका, तो आप सिंपली नो पे कर देना, ठीक है। इसके बाद आते हैं नीचे, यहाँ पर देखिए आपको डालना है अपना ई श्रम कार्ड का यूएन नंबर। अगर ई श्रम कार्ड नहीं बना हुआ तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसे छोड़ देना, ये ऑप्शनल है, ठीक है। इसके बाद करना है यहाँ पर कंसेंट, इसके बाद सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। चलिए क्लिक कर लेते हैं।
इसके बाद देखिए आपके सामने ये पेज खुलेगा। यहाँ पर जो भी डिटेल आपने भरी थी वो सब कुछ लिखे आ जाएगी, ठीक है। एक बार चेक कर लेना सब कुछ। यहाँ पर आपको नीचे देखना है, यहाँ पर तीन तरीके हैं अपना केवाईसी करने के, अपनी केवाईसी करने के, ठीक है। तो यहाँ पर हमको सिंपली ये करना है ओटीपी वाला, ठीक है। यहाँ पर टिक मारना है, ऐसे ऐसे टिक मारना है यहाँ पर ऐसे। इसके बाद using verify using bio authentication, इस पर क्लिक कर देना है सिंपली, ठीक है। इसके बाद देखिए आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर क्या करना है, कंसेंट देना है और जनरेट ओटीपी इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक कर दीजिए। चलिए कर लेते हैं। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर ये वाला पेज मिलेगा। यहाँ पर डालना है आपको अपना अकाउंट डिटेल, आईएफएससी कोड, बैंक नाम, branch, account number, account type क्या है, ठीक है, सब कुछ यहाँ पर डाल देना आप। इसके बाद आते हैं नीचे और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है आपके नॉमिनी की डिटेल, ठीक है। तो नॉमिनी में जैसे मैं आपको बताया था, आप सिर्फ स्पाउस को ही सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मतलब कि जैसे कि यहाँ पर लेडीज़ है तो ये अपने हस्बैंड को ही सेलेक्ट कर सकती है बस, और किसी को नहीं कर सकती, ठीक है। तो यहाँ पर कर देना अपने हिसाब से जो भी है। इसके बाद आते हैं नीचे, यहाँ पर आते हैं नीचे, ये देखिए कंट्रीब्यूशन फ्रीक्वेंसी, ये इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि आप किस तरीके से पेमेंट करोगे। अगर महीने महीने करोगे तो यहाँ पर टिक रहने देना, पहले से ही टिक है। अगर आप हर तीन महीने में करोगे तो यहाँ पर टिक कर देना। अगर हर छः महीने में कर दोगे तो यहाँ पर टिक कर देना। अगर साल में एक बार करोगे तो यहाँ पर टिक कर देना, ठीक है। एक महीने का मुझे देना पड़ेगा पिचासी रुपये, क्योंकि जो यहाँ पर जो कर रहा था मैं उसकी एज है छब्बीस साल, ठीक है। तो लिस्ट के हिसाब से छब्बीस साल वाले को पचासी रुपये देने पड़ेंगे हर महीने के, ठीक है। तो पचासी रुपये मैं दूंगा, पचासी रुपये देगा वो देगी सरकार, ठीक है। इसके बाद सब कुछ भरने के बाद आप क्या क्या करना, सिंपल यहाँ पे टिक कर देना। इसके बाद सबमिट एंड प्रोसीड, इस पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। सब कुछ बिल्कुल सही भरना, उसी का भरना जिसकी, जिसके नाम से ये रजिस्ट्रेशन हो रहा है, ठीक है। अकाउंट नंबर वगैरह सब उसी का होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद कहते हैं सबमिट एंड प्रोसीड पे क्लिक। इसके बाद देखिए हमारे सामने <clears throat> ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको प्रिंट मैंडेट फॉर्म इस पर क्लिक करना है, ठीक है। सिंपली इस पर क्लिक करना है। चलिए क्लिक कर लेते हैं।
इसके बाद देखिए आपके सामने ये फॉर्म खुल जाएगा। इस फॉर्म को आपको बाहर निकालना है, मतलब प्रिंट आउट निकालना है इसका, ठीक है। और इस फॉर्म में नीचे आपको साइन करना होगा। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ साइन करना है। यहाँ पर देखिए नीचे की साइड में आपको दिख रहा होगा, दिखाता हूँ एक सेकंड। ये देखिए यहाँ पर आपको साइन करना है, यहाँ पर, यहाँ पर साइन करना है, यहाँ पर साइन करना है और यहाँ पर साइन करना है, ठीक है। यहाँ पर नाम आएगा और यहाँ पर भी नाम आएगा, ठीक है। तीनों जगह आपको साइन करने पड़ेंगे और नाम डाल देना अपना, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आपको इस प्रिंट आउट को निकलवा कर क्या करना है, इस प्रिंट आउट को आपको निकलवा कर जमा कराना होगा। कहाँ पर? ऑनलाइन ही। ऑनलाइन कहाँ पर दिखाता हूँ अभी, एक मिनट रुको। हम वापस आएंगे इस पेज पर, अपने पेज पर। ये देखिए ये, ये वाला पेज है, इस पेज पर ही आपको इसको अपलोड करना पड़ेगा। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एक अपलोड फाइल, ये वाला एक डब्बा आ गया है। इसी में आपको ये फॉर्म प्रिंट आउट निकाल के फिर इसको भर के इसको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। और अपलोड का साइज़ देख लीजिए, 750 के बी से ज़्यादा ना हो, ठीक है। 750 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और जे पी जी में होना चाहिए, जे पी जी में होना चाहिए और साढ़े सात सौ ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए इस फॉर्म को भर लेते हैं और उसके बाद करते हैं अपलोड, ठीक है। देखिए अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर जो आपने फॉर्म अपलोड किया है उसकी इमेज यहाँ पर आ जाएगी, आप चेक कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड स्कैन कॉपी, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। अपलोड स्कैन कॉपी, और अपलोड करने से पहले आप ध्यान देख लेना कि आपकी जो फ़ोटो है जिसको भी आप अपलोड कर रहे हो वो बहुत साफ़ होनी चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखना। अपलोड स्कैन कॉपी इस पर क्लिक करना है, चलिए क्लिक कर लेते हैं। देखिए इसके बाद हमें करनी होगी पेमेंट, और पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है सिंपली पे यूजिंग सी सी एवेन्यू, इस पर क्लिक करना है सिंपली, ठीक है। चलिए क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद देखिए आप किसी भी तरीके से चाहो पेमेंट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर यूपीआई के थ्रू कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर अपने हिसाब से कर लूँगा जो भी मुझे करना है। पचासी रुपये मुझे यहाँ पर पेमेंट कर लेनी है, ठीक है। चलिए मैं पेमेंट कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ क्या करना है। इसके बाद देखिए आपके सामने ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको क्लिक करनी है अपनी योजना, ठीक है। यहाँ पर योजना सेलेक्ट कर लेना और इसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोसीड, ठीक है। इस पर क्लिक करना है आपको सिंपली। चलिए क्लिक कर लेते हैं।
और इसके बाद देखिए दोस्तों, हमारा जो प्रधानमंत्री shram yogi maandhan Card है वो यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना, सारा काम आपका ख़त्म हो गया। अब आपका सिर्फ एक ही काम है, आपको हर महीने अपने जो भी किस्त है वो देनी है टाइम पे, ठीक है। टाइम पे आपको अपनी किस्त देनी है, अपने अकाउंट में पैसे रखने हैं और टाइम पे आपके पैसे कटने चाहिए, ठीक है दोस्तों। इस कार्ड को आप निकलवा के Lemination करवा के अपने पास रख लो, ये फ्यूचर में काम आएगा आपके जब आपकी पेंशन चालू होगी, ठीक है। अगर इनकेस ये खो जाता है तो आप दोबारा से ऑनलाइन इसी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। ऊपर देखिए लिखा हुआ है डाउनलोड प्रधानमंत्री किसान मंत्री ए सॉरी किसान, अ, मानधन कार्ड, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे कर सकते हो डाउनलोड। तो दोस्तों ये था पूरा तरीका प्रधानमंत्री shram yogi maandhan के बारे में, और साथ ही साथ मैंने रजिस्ट्रेशन बता दिया आपको किस तरह रजिस्ट्रेशन करना है। अगर कहीं दिक्कत आ रही है, कहीं कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ आप कमेंट करें, या फिर मुझे WhatsApp पर या फिर मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना और नए हो सब्सक्राइब भी कर देना। वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.